पागल बोला मैं पागल हूँ हाँ मैं पागल हूँ कि ये पूरी दुनिया पागल है और मैं दुनिया के एक हिस्सा हूँ इसलिए मैं भी पागल हूँ इस दुनिया में कौन पागल नहीं है कोई खुबसरत पत्नी के लिए पागल है कोई धनवान पती के लिए पागल है गरी कोई लड़ने के लिए पागल है, कोई लुटने के लिए पागल है, कोई प्यार में पागल है, मैंने तो सुना है कोई भगवान के लिए पागल है, जिनके दिमाग नहीं है वो तो पागल है ही, लेकिन जिनके ज्यादा दिमाग है वो इस दुनिया का सबसे बड़ा पागल है एटम बॉम परमानु बॉम एही ज्यादा दिमाग बलोने बनाए हैं अब जिनके हातों में हैं वो उद्धन पागलों की तरह दहाड रहे हैं कि हमें युद्ध चाहिए हमें युद्ध चाहिए और युद्ध होके रहेगा जब तक इन ताक्तों का आप इस्तेवाल नहीं करेंगे एह लोग इसी तरह दहाडते रहेंगे और तुम सोच भी नहीं सकते कलपुना भी नहीं कर सकते आउट आप इमैजिन कि परवाणों युद्ध होने के बाद इस दुनिया का क्या हाल होगा कितना विनाशकारी वो मंजर होगा कितने भयाना को तस्वीर होगी कितना बिबत्स वो रूप होगा धर्ती मा का इस दुनिया से पूरी तरह स्रिष्टी मीड जाएगी ना इनसान रहेगा ना जनवर ना पेड़ ना पहुदे ना मंदिर में कभी घंटी बजेगी ना मस्जित से कभी आजान आएगी ना कभी बाहार आएगी ना फूल खिलेंगे ना पंचिक आएगे लेकिन सुराज अपने नियम उनसार उखते रहेंगे चान भी दिख्याई देगा लेकिन उस मंजर को लिखने वाला कोई नहीं रहेगा से पे रहेगा तो पानी ही पानी पूरी दुनिया खमोश हो जाएगी सन्नाटा हो जाएगी सिर्फ उपर से नीचे की और गिर्तु ही पानी का वो कल कल राव सुनाए देगी हमारी धर्ती मा समय से पहले मर जाएगी इसे अंग्रेजी में डेट प्लानेट कहा जाएगा और किसी दूर गुरह से कोई यलियांस हा कर यहाँ पर डेरा बसाएगा ओर हम और हमे इश्वार कभी दोबारा इंसन नहीं बनाएगा नहीं नहीं जो गलत उन्होंने एक बार किया है वो दोबारा नहीं करेंगे हम इनसान के लायक है ही नहीं हम इनसान है ही नहीं हम तो जानवार का एक ऐसे प्रजाती है जो अपनों को मार कर खुशिय मनाते हैं हम इनसान है ही नहीं हम इस संसार के सबसे छोटी कहानी का किर्दार है एक इंसान इस धर्ती पर जनम लिता है और मर जाता है बस कहानी खतम